सुप्रभातम। Adityam Sanskrit के इस क्लास में आपका स्वागत है। आज हम लोग बिहार बोर्ड में पढ़ी जाने वाली संस्कृत की द्वितीय पाठ्य पुस्तक सेकेंड Sanskrit piyusham drutpathay के पाठ सत्रह पाठ सत्रह जिसका शीर्षक है राष्ट्र स्तुति, राष्ट्र की स्तुति, इसका अध्ययन करेंगे। इस पाठ में राष्ट्र की वंदना की गई है और राष्ट्र की वंदना अत्यंत ही आवश्यक है, क्योंकि जिस राष्ट्र में हम रहते हैं, जहाँ के अन्न, जल और वायु को ग्रहण करके हम सजीव हैं, वह राष्ट्र हमारे लिए देवतुल्य है और उस राष्ट्र की रक्षा करना भी हमारा धर्म है। आज वैसे ही अपने राष्ट्र की वंदना इस पाठ के माध्यम से करेंगे। इसके पूर्व मैं प्रथम संस्कृत भी आप लोगों को पढ़ा दिया हूँ, जो आपके सिलेबस के अनुसार संस्कृत व्याकरण है, जो मैट्रिक परीक्षा में पूछता है, उसे भी मैंने आप लोगों को पढ़ाया है। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो आप अवश्य सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बाद जो बगल में घंटे का बटन है उसको भी दबा के ऑल कर दें, ताकि मैट्रिक परीक्षा तक जो भी आपके लिए उचित सामग्री है मैं आप तक पहुंचा दूं और आप परीक्षा में बढ़िया अंक अर्जित करें। यही मेरा उद्देश्य है। आइए अब इसका अध्ययन करते हैं। पाठ सत्रह, राष्ट्र स्तुति है। लिखता है यहां, अखंडम राष्ट्रदेवं स्वं नमामि भारतं दिव्यं nagendra सैनिको भूत्वा बलिष्ठो विस्तृताकारः अरिभ्यो दुष्टवायुभ्यः स्वदेशं त्रायते नित्यम अखंडम राष्ट्रदेवं स्वं नमामि भारतं दिव्यम। कह रहा है कि अखंड, अखंड जिसका खंड न किया जा सके, अखंड। हमारा राष्ट्र कैसा है? अखंड राष्ट्र। क्या लिखता है? अखंड राष्ट्र देवम स्वम, अपना देव तुल्य अखंड राष्ट्र है। स्वम मीन्स अपना, देवम मीन्स देव, अपना देव तुल्य अखंड राष्ट्र। आगे क्या लिखता है? नमामि भारतम दिव्यम, दिव्य भारतवर्ष को मैं प्रणाम करता हूं। अखंड राष्ट्र अपने देवतुल्य दिव्य भारतवर्ष को मैं प्रणाम करता हूं। आगे लिखता है nagendra सैनिको भूत्वा, nagendra जो नग का इंद्र है, नगों का राजा है, पर्वतों का राजा है, अर्थात Himalaya. Himalaya, nagendra मीन्स Himalaya, सैनिको भूत्वा सैनिक हो करके, वलिष्ठो विस्तृताकार, nagendra कैसा है? बलिष्ठो। Himalaya कैसा है? बलिष्ठ है। विस्तृताकार बहुत दूर तक फैला हुआ है। अरिभ्यो दुष्ट वायुभ्य, अरिभ्यो मीन्स शत्रुओं से, दुष्ट वायुभ्य मीन्स दुष्ट वायु से, खराब हवा से, स्वदेशम त्रायते नित्यम, अपने देश की नित्य वह क्या करता है? रक्षा करता है। अखंडम राष्ट्र देवम स्वम नमामि भारतम दिव्यम, ऐसे अखंड राष्ट्र दिव्य भारतवर्ष को मैं हृदय से कोटि कोटि प्रणाम करता हूं। तो इतना का अर्थ पुनः एक बार आपको समझा देते हैं। अखंड राष्ट्र अपना देवतुल्य दिव्य भारतवर्ष को मैं प्रणाम करता हूं, ऊपर की लाइन हो गई। Himalaya सैनिक होकर जो बलिष्ठ है, विस्तृताकार है, शत्रुओं से और दुष्ट हवा से नित्य अपने देश की रक्षा करता है, ऐसे अखंड राष्ट्र अपने दिव्य देवतुल्य भारतवर्ष को मैं प्रणाम करता हूं। आगे देखते हैं। अब आगे लिखता है त्रिवृतः सागरः शिष्टो विनीतः सेवको भूत्वा पद प्रक्षालनं कुर्वन् विधत्ते वन्दनं पुष्पम् अखण्डं राष्ट्रदेवं स्वं नमामि भारतं दिव्यम। कह दिया त्रिवृतः, त्रिवृता मीन्स तीन ओर से, सागरा मीन्स समुद्र, शिष्टो मीन्स श्रेष्ठ, विनीतः मीन्स विनम्र, सेवको भूत्वा मीन्स सेवक होकर के। हमारा जो भारतवर्ष है यह तीन ओर से क्या है? समुद्र से घिरा हुआ है। और लिखता है कि त्रिवृतः सागरो शिष्टो विनीतः सेवको भूत्वा, तीन ओर से घिरा हुआ जो समुद्र है वह शिष्ट है, विनम्र है, सेवक होकर के पद प्रक्षालनम कुर्वन्, पद का प्रक्षालन करते हुए, पैर का प्रक्षालन करते हुए, धोते हुए, विधत्ते वंदनम पुष्पम, पुष्प से इस भारतवर्ष के, इस भारत माता के पूजन करता है। ऐसे अखंड दिव्य राष्ट्र भारतवर्ष को मैं प्रणाम करता हूं। कह दिया तीन ओर से घिरा हुआ समुद्र, तीन ओर से घेरा हुआ समुद्र जो शिष्ट विनम्र सेवक हो करके पद प्रक्षालन करते हुए पुष्प लेकर के जो भारतवर्ष की वंदना करता है, ऐसे अखंड राष्ट्र देवतुल्य अपने दिव्य भारतवर्ष को मैं प्रणाम करता हूं। आगे देखते हैं, आगे लिखता है, वहन्त्यः स्नेह जलधारा सुनद्यः मातृका भूत्वा स्वपुत्रान् पालयन्तस्ताः ददत्यः श्यामलं सस्यं सस्यम अखंडम राष्ट्रदेवं स्वम नमाम भारतं दिव्यम। कह दिया वहन्त्यः स्नेह जलधारा, वहन्त्यः स्नेह जलधारा, बहत बहती हैं प्रेम की जलधारा। वहन्त्यः प्रेम जलधारा, बहाती हैं प्रेम की क्या जलधारा, सुनद्यः अच्छी नदियां, मातृका भूत्वा माता के समान होकर के, मातृका तुल्य माता होकर के जहां नदियां स्नेह की जलधारा बहाती हैं, जिस देश में नदियां मातृतुल्य हैं और मातृतुल्य होकर के स्नेह की जलधारा बहाती हैं, स्वपुत्रान पालयन्तस्ता, अपने पुत्रों का वह पालन करती हैं, ददत्यः श्यामलम संयम, और वह जो है धन धान्य अनाज प्रदान करती हैं। ऐसे अखंड राष्ट्र दिव्य भारतवर्ष को मैं कोटि कोटि प्रणाम करता हूँ। तो इसका अर्थ हो गया कि नदियां मातृतुल्य होकर के स्नेह की जलधारा बहाते हुए अपने पुत्रों का पालन करती हैं और हमें अनाज प्रदान करती हैं, अन्न प्रदान करती हैं। ऐसे अखंड दिव्य राष्ट्र देवतुल्य भारतवर्ष को मैं प्रणाम करता हूँ। आगे देखते हैं फिर। आगे लिखता है, समधिकः स्वर्गतो रम्यः स्वभारतवर्ष भूभागः निवासं कर्तुम् इच्छन्तः सुदेवाः सन्ति यत्रत्यम् अखण्डं राष्ट्रदेवं स्वं नमामि भारतं दिव्यम। कह दिया समधिकः स्वर्गतो रम्यः, जो स्वर्ग से भी अधिक क्या है, समधिक अधिक है, स्वर्गतो रम्या स्वर्ग से भी सुंदर, जो स्वर्ग से भी अधिक सुंदर है कौन? स्वभारत वर्ष भूभाग, अपने भारतवर्ष का जो भूभाग है वह स्वर्ग से भी अधिक सुंदर है। निवासम कर्तुमिच्छन्तः, निवास करने की इच्छा रखते हैं। सो देवाहयन्ति अस्त्रत्याम, देवतागण भी जहां निवास करने की इच्छा रखते हैं। तो इसका अर्थ हो गया कि जो स्वर्ग से भी अधिक सुंदर है अपना भारतवर्ष का भूभाग, वहां देवतागण भी निवास करने की इच्छा रखते हैं। और ऐसे अखंड दिव्य राष्ट्र देवतुल्य भारतवर्ष को मैं प्रणाम करता हूं। आगे देखते हैं, आगे लिखता है, प्रथमतो ज्ञानदीपो यै प्रज्वलितो भारतीयाहते जगत गुरवो ही संपूज्या तदनुशिक्षित महो विश्वम अखंडम राष्ट्रदेवं स्वं नमामो भारतम दिव्यम। कह रहा है कि प्रथम तो ज्ञान दीपो ये ये जहां जहां सर्वप्रथम ज्ञान का दीप जला। प्रथम तो ज्ञान दीपो ये, जहां पर सबसे पहले ज्ञान का दीपक जला। प्रज्वलितो भारती आहते, प्रज्वलित हुआ वह यह भारतवर्ष है। जगत गुरवो ही संपूज्या, जगत के गुरु के रूप में, जगत गुरु के रूप में जिसकी पूजा हुई। तदनुशिक्षित महो विश्वम, जिससे संपूर्ण विश्व जो है शिक्षित हुआ। इसका अर्थ हो गया कि जहां पर सबसे पहले ज्ञान का दीप जला, जहां प्रज्वलित हुआ, वह भारतवर्ष इस जगत गुरु के रूप में पूजित हुआ, जिससे संपूर्ण विश्व शिक्षित हुआ, वह अखंड राष्ट्र दिव्य देवतुल्य भारतवर्ष को मैं प्रणाम करता हूं। आगे लिखता है, किमधिकं भाषणं कुर्मः स्वदेश त्वत्कृते नूनं महत्पुण्येन हि लब्धं स्वजन्म भारते धन्यम अखंडम राष्ट्रदेवं स्वं नमाम भारतम दिव्यम। कह दिया कि किमधिकम भाषणम कुर्मः, किमधिकम भाषणम कुर्मः, मैं अधिक क्या कह सकता हूं। स्वदेश अपने देश के प्रति त्वत्कृते नूनम, निश्चय ही वह कम होगा। मैं जितना भी अधिक अपने देश, किम अधिकम भाषणम कुर्मः, मैं जितना भी अधिक भाषण करूं, मैं जितना भी अपने देश के प्रति अधिक बोलूं, त्वत्कृते नूनम, हे भारतवर्ष आपके लिए वह कम ही है। महत्व पुण्येन ही लब्धम स्वजन्म भारते धन्यम, महत्व पुण्य श्रेष्ठ पुण्य के द्वारा ही मुझे अपना यहाँ इस भारतवर्ष में जन्म हुआ, मैं धन्य हुआ। ऐसे अखंड राष्ट्र दिव्य देवतुल्य भारतवर्ष को मैं प्रणाम करता हूँ। और इस पाठ का अंतिम पद्य, इसके बाद अभ्यास कार्य।
लिखता है कि अतः प्राणार्पणं कृत्वा तथा सर्वस्मपि हित्वा सुरक्षं भारतं श्रेष्ठं स्वराष्ट्रं दैवतं नित्यम् अखंडम राष्ट्रदेवं स्वं नमामि भारतं दिव्यम। कह रहा है कि अतः प्राण अर्पणं कृत्वा, इसलिए प्राण का अर्पण करके, तथा सर्वस्यम अपि हित्वा, तथा अपना सब कुछ जो है त्याग करके, अतः अपने प्राण का अर्पण करके तथा अपना सब कुछ त्याग करके, सुरक्षम भारतम श्रेष्ठम, हमें अपने भारतवर्ष की सुरक्षा करनी चाहिए। स्वराष्ट्रम दैवतम नित्यम, अपना राष्ट्र जो है नित्य देवतुल्य है। कह दिया, इस अंतिम पद्य का अर्थ हो गया कि इसलिए हमें अपने प्राण का अर्पण करके भी, अपना सब कुछ त्याग करके भी अपने भारतवर्ष की सुरक्षा करनी चाहिए जो श्रेष्ठ है, और अपना राष्ट्र जो है नित्य देवतुल्य है। ऐसे अखंड राष्ट्र दिव्य भारतवर्ष को मैं कोटि कोटि हृदय से प्रणाम करता हूं। तो यहां तक आपने इस पाठ का अध्ययन कर लिया। यदि आपको अच्छा लगा आप अवश्य लाइक करेंगे, मित्रों को भी शेयर कीजिए, अन्य बच्चे भी इसका लाभ उठाएं। और आप स्वयं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, कर लिए हैं कोई बात नहीं है, मित्रों को भी सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित कीजिए। अभ्यास कार्य को देखते हैं। यहाँ लिखता है, पहला प्रश्न, मात्र दो प्रश्न है इस पाठ में। कहता है Himalaya कस्मात् कस्मात् स्वदेशम त्रायते, Himalaya किससे किससे अपने देश की रक्षा करता है। तो यहां उत्तर हो जाएगा इसका कि Himalaya अरेभ्यः दुष्ट वायुभ्यः स्वदेशम त्रायते, Himalaya शत्रुओं से और दुष्ट हवा से अपने देश की रक्षा करता है। दूसरा है भारत मातुः पाद प्रक्षालनम कह करोति, भारत माता के पैर का प्रक्षालन कौन करता है। तो आप लिख देंगे कि भारत मातुः पाद प्रक्षालनम सागरः करोति, भारत माता के पैर का प्रक्षालन सागर करता है, समुद्र करता है। इस प्रकार से मैंने इस पाठ का भी अध्ययन कर लिया। हम लोगों ने पाठ 17 तक अध्ययन कर लिया, द्वितीय पुस्तक का भी। फिर हम आपसे मिलते हैं पाठ 18 के साथ। तब तक के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद, शुभकामना।